एक दिन स्पाइडी कैपटन का DNA सेंपल ले ना होता है कुछ कलोन बनाने के लिए, फिर DNA मिलने के बाद स्पाइडी बोलता है ओके थैंक्यू कैपटन काम हो गया, फिर कैपटन बोलते है कि कोई न तुम अपने प्रोजेक्ट पर अच्छे से काम करो, लेकिन तुम्हारी कलोन बनाने वाली मशीन कब तक तक त्यार होगी स्पाइडी बोलता है बस काम खतम ही हो गया है कुछी देर में मशीन भी काम करना चालू कर देगी ये सुनकर कैप्टन बोलते है ठीक है तुम्हारा हम से काम करो मैं जाता हूँ स्पाइडी भी कैप्टन को बाई बोल कर अपने काम पर लग जाता है कुछी देर में स्पाइडी सोचता है कि लगबग काम तो होई गया तो एक बार ट्राई कर लेता हूँ तभी Spidey मशीन को on कर देता है मशीन में भी कलोन बनना चालू हो जाता है कुछी देर में कलोन तियार हो जाता है और कलोन तो देखने में बिल्कुल Spidey और Captain जैसा होता है तभी कलोन अपना हाथ उठाकर Spidey को हाई बोलता है पिरिके अपना स्पाइडी तो कलोन को बात करते देखकर बहुती ज़ादा खुश हो रहा होता है बट यहाँ पर एक ऐसी ट्रैजिक एंडिंग होती है जिसकी वज़े से स्पाइडर मैन को मरना पड़ता है जिसको जानने के लिए आप प्लीस कमेंट्स में पार्ट टू स्पाइडी अपने कलोन को बात करते करो बहुते जादा खुश हो जाता है और इसी ही करते करते मशीन अन्लेमिटेड कलोन बना देती है दूसरी तरफ Spidey और Clone बात ही कर रहे होते हैं लेकिन तभी Spidey देखता है कि बहुत सारे Clone की Army बंच चुकी है ये देखकर Spidey घबरा जाता है और Clone से पूचता है तुम यहाँ पर आए कैसे जवाब में Clone बोलते हैं डैड आप नहीं तो हमें बनाया था ये सुनकर तो स्पाइडी और भी ज़्यादा घबरा जाता है और बोलता है कि इतनी बड़ी गलती मैंने कैसी कर दी मैं एक मशीन बंद करना भूल गया यार और तुम यहाँ पर करोगे क्या क्लोन्स बोलते हैं जो बोलोगे वही करेंगे डैड क्या आपको दुनिया चाहिए इसके बाद स्पाइडी के साथ क्या होता है इसके लिए पार थ्री कमेंट जरूर करो और शैतानी हसी के साथ कहता है कि दुनिया पर कबजा करने पर मज़ा तो आता अभी यहाँ पर हमें डॉक्टर स्पाइडी दिखाया जाता है जो कि है ना रियल वाले स्पाइडी का माइंड कंट्रोल कर रहा होता है अभी यहाँ पर आइरन स्पाइडी के कलोन आ जाते हैं और देखते ही देखते हैं यहाँ पर स्पाइडी के कलोन की आर्मी खड़ी होती है जो कि कहती है कि अब तो हम दुनिया पर कबजा करके रहेंगे